हेलो एवरीवन, आप सबका इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज से हम इस चैनल पर linearintegratedcircuits के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो इस लेक्चर की शुरुआत करेंगे हम Inverting Amplifier के साथ। Inverting Amplifier होते क्या है? सो, ये है Inverting Amplifier का स्ट्रक्चर। जैसा कि आप देख सकते हैं ये यू वन एक ऑपरेशनल एम्पलीफायर है और हमने एक कॉन्फ़िगरेशन बनाया है। ये पूरे कॉन्फ़िगरेशन को बोला जाता है Inverting Amplifier. Inverting Amplifier क्यों यार? क्योंकि देखो opamp के दो टर्मिनल्स होते हैं, एक तो अपना Inverting टर्मिनल और एक नॉन Inverting टर्मिनल। तो ये दो टर्मिनल्स के हिसाब से हम अगर कॉन्फ़िगरेशन करें तो उसके दो टाइप बन सकते हैं एम्पलीफायर के, एक Inverting एक नॉन Inverting। अगर हम वोल्टेज सप्लाई, इनपुट वोल्टेज अगर Inverting टर्मिनल को देंगे तो वो Inverting Amplifier बन जाएगा, और अगर नॉन Inverting को देंगे तो नॉन Inverting Amplifier बन जाएगा। उसके बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे। तो इस वीडियो में हम लोग Inverting Amplifier के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ आर टू की मदद से हमने एक फीडबैक लूप बनाया है। इस फीडबैक को बोलते हैं नेगेटिव फीडबैक। फीडबैक हमने इसलिए लगाया यार क्योंकि देखो opamp अगर हम ओपन लूप में यूज़ करेंगे तो उसका गेन बहुत ज़्यादा होता है। तो अगर हम छोटा सा छोटा वोल्टेज भी अगर इनपुट में साइड में लगाएँगे तो वो, आ, उसका बहुत ज़्यादा आउटपुट मिलेगा हमें, जो कि हमें नहीं चाहिए होता है। इसीलिए हम लोग फीडबैक लगाते हैं। तो Inverting Amplifier का फॉर्मूला क्या होता है यार, उसका आउटपुट वोल्टेज का फॉर्मूला क्या होता है, ये सब हम देखेंगे अभी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये हमारा Inverting Amplifier है, ये है फीडबैक रेजिस्टर एंड ये अपना इनपुट में रेजिस्टर है, ये इनपुट वोल्टेज है। तो हम डिराइव कैसे करेंगे यार? डिराइव करेंगे हम केसीएल की मदद से, किरचॉफ्स करंट लॉ। तो हम लोग किरचॉफ केसीएल कहाँ लगाएँगे यार? केसीएल लगाएँगे हम ए पॉइंट पे। अज्यूम कीजिए वी इन इनपुट के साइड में, तो इसकी वजह से कुछ ना कुछ करंट फ्लो होगा। तो हमने ये अज्यूम कर लिया कि डायरेक्शन ऑफ करंट ये है और उसको, उसकी वजह से जो करंट आ रहा है वो आई वन है और फीडबैक के थ्रू वो करंट जा रहा है आई एफ। अभी आप लोग बोलेंगे यार ये करंट अंदर क्यों नहीं जा रहा opamp के? देखिए हमने अज्यूम किया है कि opamp ये आइडियल है। आइडियल opamp की कंडीशंस क्या होती है यार, उस पर उसके स्पेसिफिकेशंस क्या होते हैं? उसके स्पेसिफिकेशंस में ये आता है कि जो हमारा इनपुट इम्पीडेंस है ऑपरेशनल एम्पलीफायर का वो इनफाइनाइट होता है, मतलब बहुत ज़्यादा होता है। इसकी वजह से करंट उसके अंदर जाएगा ही नहीं, तो उसकी वजह से जो पूरा का पूरा आई वन है वो आर एफ के थ्रू आउटपुट के साइड जाएगा। इसीलिए हमने कोई करंट कंसिडर नहीं किया है, ठीक है। तो हमने के सी एल तो लगा लिया। अब I one equal to I F, तो आई वन को हम लोग क्या लिख सकते हैं यार, V in minus V A upon R one, बराबर, ये इक्वेशन मिल गया, equal to I F. I F के बारे में हम क्या लिख सकते हैं, V A minus V zero upon R F, तो ये हमने लिख लिया। पर हम अगर आपको वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट पता है तो आपको पता चल गया होगा कि जो वोल्टेज होगा ए की तरह ए में वो ज़ीरो होगा ए पॉइंट पे।
तो अगर हमने ज़ीरो वहाँ पुट किया तो हमें ये इक्वेशन मिलता है। अब हम इसको रीअरेंज करेंगे, अगर हम इक्वेशन को रीअरेंज करेंगे, वी इन को ये साइड लेके आएंगे और आर एफ को वहाँ लेके जाएंगे, तो हमें ये इक्वेशन मिलता है V zero by V in equal to minus R F by R one. और हमें पता है V zero by V in क्या होता है, हमारा गेन होता है। तो गेन का फॉर्मूला हमें मिला minus R F by R one. और यहाँ माइनस मिला, माइनस साइन मिलने का मतलब क्या, जो हमारा वो वोल्टेज होगा आउटपुट वोल्टेज, उसमें 180 डिग्री का फेज शिफ्ट होगा एसी के टर्म्स में। देखिए यहाँ पर एग्जांपल दिया है, अगर हम लोग साइन वेव लगाते हैं इनपुट के साइड में तो उसका हमें 180 डिग्री फेज शिफ्ट होके मिलेगा, एम्पलीफाइड वर्जन मिलेगा उसका, ठीक है। अगर हम डीसी लगाते हैं यार, मान लो अगर हमने यहाँ पे कुछ वन वोल्ट लगा दिया और अगर गेन के हिसाब से मान लो वो फाइव वोल्ट हो रहा है आउटपुट में, तो हमें माइनस फाइव मिलेगा, साइन चेंज होके मिलेगा उसका, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।